हेलो दोस्तों, आज की वीडियो जो हमारी है यूट्यूब से रिलेटेड है। अगर आपका यूट्यूब चैनल है तो आपके सामने भी इस तरह की प्रॉब्लम आती होगी। जब भी आप कोई वीडियो अपलोड करते हैं, इसके बाद जब डिस्क्रिप्शन आप यहाँ पे लिखते हैं तो यहाँ पे लिखा हुआ आता है angle bracket are not allowed, ठीक है। अब हमें समझ में नहीं आता भाई क्या हो गया डिस्क्रिप्शन में, हमने ऐसा क्या कर दिया। तो ऐसा तब होता है जब हम कोई डिस्क्रिप्शन कहीं से कॉपी करके पेस्ट करते हैं। हमें समझ में तो आता नहीं इसमें क्या क्या लिखा हुआ है, ठीक है ना। हम पढ़ लेते हैं, बस कर देते हैं पेस्ट। लेकिन काफ़ी सारे वहाँ पे क्या होते हैं, एंगल ब्रैकेट होते हैं जो हमें देखने पड़ते हैं, जो हमें हटाने पड़ेंगे बाद में, तभी आपका ये सेव होता है, ठीक है। तो जैसे मैंने अपने वाई टी स्टूडियो में यानी कि क्रोम के अंदर या फिर डेस्कटॉप में मैंने अपना एक वीडियो डिटेल यहाँ पे खोल रखी है, ओके। अब यहाँ पे क्या करना है, मेरे को डिस्क्रिप्शन यहाँ पे मेंशन करना है। तो मैंने कहीं से क्या करा, कॉपी करा और पेस्ट कर दिया। अब मेरे को समझ में नहीं आ रहा ये रेड कलर कैसे बना हुआ आ गया। जैसे आप लोग देख सकते हैं डिस्क्रिप्शन रेड कलर का हो गया और यहाँ पे लिखा हुआ आ गया angle bracket are not allowed, ठीक है ना। मैं इसे सेव करूँगा तो ये सेव भी नहीं होने का। इसके अलावा मैं आपको वाई टी स्टूडियो की जो एप्लीकेशन होती है वहाँ पे भी एक बार दिखा देता हूँ। तो ये मैंने अपने वाई टी स्टूडियो में सेम वीडियो के अंदर डिस्क्रिप्शन यहाँ पे एडिट कर रखा है, ओके। अब यहाँ पे भी एक बार देखिए, मैं अगर आपसे बैक करके सेव करके आपको दिखाता हूँ तो मैंने यहाँ पे डिस्क्रिप्शन लिख दिया। अब मेरे को सेव करना है तो मैं सेव पे टिक कर देता हूँ ऊपर। तो देखिए यहाँ पे भी सेव नहीं हुआ, लिखा हुआ आ गया there was a problem saving some changes, ठीक है। यानी कि इसे सेव करने से पहले मेरे को डिस्क्रिप्शन में कुछ चेंजेस करना पड़ेगा। तो मैंने वापस से डिस्क्रिप्शन खोल दिया अपना। अब देखिए बिल्कुल लास्ट में एक यहाँ पे एंगल ब्रैकेट बना हुआ आ रहा है, ओके। ये ऊपर कहीं भी नहीं है, ये सिर्फ नीचे की तरफ आ रहा है। अगर ये कहीं पे भी आपको डिस्क्रिप्शन में कहीं भी दिखता है तो आपको इसे यहाँ पे डिलीट करना पड़ेगा। मैं इसे डिलीट कर देता हूँ। प्लस आपको डिटेल में समझाने के लिए एक बार मैं आपको गूगल पे भी सर्च करके दिखा देता हूँ। तो मैंने यहाँ पे गूगल पे सर्च करा angle bracket YouTube description problem, okay. तो यहाँ पे देखिए एंगल ब्रैकेट यहाँ पे बना हुआ आ गया, यानी कि एक तरह से एरो बना हुआ आ गया। आप देख सकते हैं इस तरह का एरो होता है, ये साइन होता है जिसे हम एंगल ब्रैकेट कहते हैं। ये केवल यूट्यूब में ही इस तरह की प्रॉब्लम आती है और इसका यहाँ पे मेन यूज़ कहीं और नहीं होता। अब मैं आपको वापस से वाई टी स्टूडियो जो क्रोम में मैंने ओपन करा था वो दिखा देता हूँ ओपन करके। तो सेम मैंने अपना यहाँ पे ओपन कर लिया। अब यहाँ पे नीचे देखिए एक एरो बना हुआ है, यानी कि जिसे हम ब्रैकेट भी बोलते हैं, एंगल ब्रैकेट। अभी देखिए हमारा डिस्क्रिप्शन रेड कलर का आ रहा है। अब मैं इसे यहाँ पे डिलीट कर देता हूँ। तो ये रहा, हम इसे डिलीट कर लेते हैं यहाँ पे। तो देखिए इसे हटाते ही हमारा जो डिस्क्रिप्शन है वो ब्लू कलर का हो गया, ओके। और यहाँ पे जो एंगल ब्रैकेट वाला लिखा हुआ आ रहा था वो भी यहाँ से ऑटोमेटिक हट चुका है। अब मैं इसे इजीली यहाँ पे डिस्क्रिप्शन को अपने सेव कर सकता हूँ, ठीक है दोस्तों। इन फ्यूचर आपको यूट्यूब चैनल में अपने इस तरह की प्रॉब्लम आती है, angle bracket are not allowed, तो आपको बिल्कुल इसी तरीके से अपने डिस्क्रिप्शन को चेक करना है और वहाँ पे इस तरह का अगर एंगल ब्रैकेट बना हुआ आता है तो आपको उसे देखकर डिलीट करना है, ठीक है ना। अगर आपके डिस्क्रिप्शन में इसे हटाने से आपका जो फॉर्मेट है वो बदल जाता है, ठीक है, तो आपको अपना पूरा का पूरा डिस्क्रिप्शन चेंज करना पड़ेगा, ठीक है ना। क्योंकि इस तरह के जो ब्रैकेट होते हैं, जो एंगल ब्रैकेट होते हैं, वो यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में जब आप एडिट करते हैं तो ये सेव नहीं होता, ठीक है ना, वहाँ पे प्रॉब्लम्स आती हैं। तो आपको एंगल ब्रैकेट को हटाना ही पड़ेगा, तभी आपका जो डिस्क्रिप्शन है वो सेव होगा।
मेक श्योर आप लोगों को समझ में आ गया होगा यूट्यूब के अंदर एंगल ब्रैकेट क्या होता है और ये अलाउ क्यों नहीं होता। ये यूट्यूब की तरफ से ही होता है भाई, इनकी टर्म एंड कंडीशन होती है, इसलिए अलाउ नहीं करते, ठीक है। तो आपको समझ में आ गया होगा कि इसे कैसे हटा के आपको इसे सेव करना है। बाकी इससे रिलेटेड कोई और क्वेरी है तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं एक नई वीडियो में। तो guys thanks for watching this video and subscribe this channel.